अस्सलाम वालेकुम guys, welcome back to my channel next level food. और आज मैं बना रही हूँ मज़ेदार चिकन का mughlai Korma. अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। रेसिपी स्टार्ट करते हैं। नमक वन टीस्पून, पिसी मिर्च वन टेबल स्पून, पिसा हुआ धनिया वन टेबल स्पून, पिसा गरम मसाला हाफ टी स्पून, हल्दी क्वार्टर टी स्पून डालेंगे हम इसमें। आठ लौंगे हमारे पास, हाफ टी स्पून काला ज़ीरा है, छः छोटी इलायची, हाफ टी स्पून काली मिर्चें, हाफ टी स्पून सफ़ेद ज़ीरा, दालचीनी दो से तीन टुकड़े, एक बड़ी इलायची, लहसुन अदरक one table spoon, cream three table spoon, सफ़ेद ज़ीरा, काला ज़ीरा वन वन टी स्पून, दो से तीन जायफल के टुकड़े, जावित्री के टुकड़े दो से तीन, दस बादाम हमारे पास, छोटी इलायची है आठ अदद और आधी चमची काली मिर्चें। नारियल डालेंगे पिसा हुआ फोर टेबल स्पून, एक प्याली दही है हमारे पास, एक किलो हमारे पास चिकन है, एक पाव हमारे पास प्याज है, एक कप हम घी लेंगे। ये हम घी में बनाएंगे Korma, बहुत मज़े का बनेगा। ये बादाम थे हमारे पास, छोटी इलायची और काली मिर्चें, सफ़ेद ज़ीरा, काला ज़ीरा और ये जायफल जावित्री, इन सब का पीस के हम कोरमे का मसाला बना लेंगे। ये पिसा हुआ नारियल डाल दिया हमने थ्री टेबल स्पून इसके अंदर। इन सबका हम पाउडर बना लेंगे। ये हमारा पाउडर बन गया है। प्याज हमारी ब्राउन हो गई है, इसको निकाल लेंगे हम। साबुत गरम मसाला डाल दिया इसके अंदर हमने। लहसुन अदरक डालेंगे इसके अंदर, उसको थोड़ा भूनेंगे लहसुन अदरक को, फिर इसमें हम चिकन डाल देंगे। एक चिकन है हमारे पास, वो डाल देंगे इसके अंदर। दानेदार Korma बनेगा और बहुत स्पाइसी और चटपटा Korma बनेगा ये। चिकन को भून लेंगे अच्छी तरह हम घी के अंदर। ये घी से बनाइएगा Korma, घी से बहुत अच्छा टेस्ट आएगा कोरमे के अंदर। ये पिसी हुई मिर्ची डाल दी हमने, नमक डाल दिया इसके अंदर, पिसा हुआ धनिया डाल दिया, नमक हस्बे ज़रूरत डालिएगा इसके अंदर। हल्दी डालेंगे क्वार्टर टी स्पून हल्दी थी, ये डाल दी इसके अंदर। जो हमने मसाला पीसा था वो डाल देंगे, याद है हमने अभी डाल दिया, पूरा मसाला डाल देंगे इसके अंदर। जो हमने साबुत गरम मसाला, बादाम वगैरह का पाउडर बनाया था, ये सारा डाल देंगे इसके अंदर। दही डालेंगे इसके अंदर और इसको ढक के रख देंगे ताकि हमारी चिकन गल जाए। आधी दही हमने इसमें डाल दी, आधी इसमें डाल दी। ये ब्राउन की भी प्याज डाल देंगे सारी इसके अंदर। ये प्याज का पेस्ट डाल दिया हमने इसके अंदर। इसको भून लेंगे। ये चिकन का पानी हमारा खुश्क हो गया था, इसको हम भून लेंगे। चिकन हमारी गल गई है।
इसमें हमने क्रीम डाल दी। केवड़ा वाटर डालेंगे इसमें अंदर, हाफ टी स्पून हम केवड़ा वाटर डालेंगे। ये पिसा हुआ नारियल डाल दिया, ऊपर से हमने थोड़ा सा बचाया था वो। आप देख सकते हैं कितना तैयार हो गया हमारा। पिस्ता गरम मसाला डाल दिया इसके अंदर। आप कलर भी देख सकते हैं कौरमे का, टेस्ट भी बहुत अच्छा हुआ इसका। ये हाफ टी स्पून हमने केवड़ा वाटर डाल दिया। इसका चूल्हा बंद कर देंगे। ये रेसिपी हमारी तैयार हो गई है मुगलिया Chicken mughlai Korma. इसको हम डिश आउट कर लेंगे। आप देख सकते हैं किसे दानेदार बना है और बिल्कुल खुश्क बना है, ज़्यादा ग्रेवी नहीं है इसके अंदर। ये रेसिपी हमारी तैयार हो गई। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।